हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने वाली हूँ बिना टमाटर के बेसन की इतनी शानदार सब्ज़ी कि आप इसे एक बार बनाएँगे तो बार बार इसे ही बना करके खाएँगे। तो चलिए बना लेते हैं। इसके लिए मैंने ये एक कप बेसन ले लिया है और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच इसमें मैं ऐड कर रही हूँ हल्दी पाउडर और एक चौथाई चम्मच मैं इसमें ऐड कर दूँगी धनिया पाउडर और साथ ही में मैं इसमें एक चौथाई चम्मच डाल रही हूँ नमक। नमक का अमाउंट आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा रख सकते हैं। और यहीं पर मैं इसमें ऐड कर दूँगी एक चम्मच तेल। तो इन सभी को मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी बेसन में। ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके हम इसे गूंथ लेते हैं। तो फ्रेंड्स, इसे हमें आटे की तरह नहीं गूंथना है। मैं आपको दिखा रही हूँ कि कैसे इसे हमें गूंथना है। हल्का हल्का हमें इसमें पानी डाल करके इसे मिक्स करना है। देख लीजिए, ये इस तरीके का हमने इसे गूंथना है। इसको बिल्कुल आटे की तरह मलना नहीं है, बस हल्का पानी डाल करके हम इसे इसे मिक्स कर लेंगे। बस इसे बिखरा बिखरा सा ही हमें रहने देना है। ये इस तरीके का देख लीजिए, बस इसे पानी डाल करके ऐसे समेट लेना है बस इस तरीके से। ये देख लीजिए, ये इस तरीके से हमें ये सारा समेट लेना है और हमें इसे तोड़ करके देख लीजिए, ऐसे छोटा छोटा तोड़ करके हमें इसे निकालना है। ये इसे मलना नहीं है आटे की तरह, बस ऐसे ही हमें इसे बनाना है। हल्का हल्का पानी छिड़को और इसे ऐसे ही बिखरा बिखरा रहने दो। और ये देख लीजिए, छोटे छोटे टुकड़े इसके ऐसे करके तोड़ लेने हैं हमने। ये देख लीजिए फ्रेंड्स, ये मैंने सारे छोटे टुकड़ों में इसे तोड़ लिया है। तो चलिए अब हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं। इसके लिए मैंने ये कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है। इसमें मैं ये डाल रही हूँ। तेल को हम मीडियम हॉट करेंगे और गैस की फ्लेम भी हम मीडियम रखेंगे। बहुत ज़्यादा गर्म हम नहीं करेंगे तेल को। हल्की आंच में हम इन्हें फ्राई करेंगे। इन्हें फ्राई करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, पाँच से सात मिनट में ये फ्राई हो जाएंगे। तो देख लीजिए फ्रेंड्स, सात मिनट में लगभग ये फ्राई हो गए हैं। हल्का सा ये ब्राउन कलर इनका आ गया है। अब इसे मैं एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर देती हूँ। और इसी तेल में मैं डाल रही हूँ तड़के में जीरा। इसे हम थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे और फिर इसमें मैं डालूंगी एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच मैं इसमें डाल दूंगी हल्दी पाउडर।
और अब इसमें मैं डाल देती हूँ बारीक कटा हुआ प्याज। ये दो मीडियम साइज़ के प्याज थे जिसे मैंने पतली स्लाइस में कट किया है। तो हम प्याज को भूरा होने तक भूनेंगे। फ्रेंड्स, प्याज डालने से पहले मैंने मसाले डाले थे, इससे सब्जी का कलर बहुत अच्छा आएगा। मसाले डालने से पहले तेल को लेकिन ठंडा कर लेना है, वरना मसाले जल सकते हैं। तो देख लीजिए फ्रेंड्स, ये प्याज भुन गया है, देख लीजिए ये ब्राउन कलर इसका हो गया है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ ये अदरक लहसुन का पेस्ट। तो इसे भी मैं दो मिनट भून लूँगी मसालों के साथ। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से बनाई हुई besan ki sabji बहुत स्वादिष्ट लगती है और दिखने में भी काफ़ी अच्छी लगती है। और अब इसमें मैं डाल देती हूँ पानी। तो फ्रेंड्स, इसमें पानी डाल करके हम इसे कवर कर देंगे। इसे पाँच मिनट कवर करके ही हमने कुक करना है। तो फ्रेंड्स, आजकल मार्केट में बहुत महँगी सब्जियाँ हो रही हैं। बरसात के दिनों में सब्जियाँ कम आती हैं और बहुत महँगी हो जाती हैं और टमाटर बहुत ज़्यादा महँगे हो रहे हैं, आपको पता ही है। तो फ्रेंड्स, आप बिना टमाटर के भी ये सब्ज़ी बना सकते हैं और घर पे तो बेसन रहता ही है। बेसन से आप बहुत स्वादिष्ट सब्ज़ी इसकी बना करके तैयार कर सकते हैं। तो देख लीजिए फ्रेंड्स, पाँच मिनट बाद मैं इसे चेक करती हूँ। तो देख लीजिए, पाँच मिनट बाद ये मसाले अच्छे से कुक हो गए हैं, मसालों ने ऑयल छोड़ दिया है। तो बढ़िया से ये मसाले भुन गए हैं। तो फ्रेंड्स, ये सब्ज़ी दिखने में भी काफ़ी अच्छी लगती है, बिल्कुल नॉनवेज की तरह लगती है। और अब इसमें मैं डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच नमक। और अब हम इसमें डाल देंगे पानी। तो फ्रेंड्स, जितनी हमें इसकी ग्रेवी चाहिए उसी हिसाब से हमने लगभग दो ग्लास इसमें पानी डाल लिया है। तो अब हम इसमें एक बॉयल आने देते हैं। तो देख लीजिए फ्रेंड्स, इसमें एक बॉयल आ चुका है। और अब इसमें मैं फ्राई किए हुए बेसन के ये पकोड़े डाल देती हूँ। और अब इसे मैं कवर करके 10 मिनट कुक कर लूँगी। तो देख लीजिए फ्रेंड्स, बेसिक से मसालों के साथ ये सब्ज़ी बनाई जाती है। इसमें टमाटर भी नहीं डला है, बस प्याज डला है और बेसिक से इसमें मसाले डले हैं। बहुत आसान है इसे बनाना, बहुत सिंपल तरीके से ये बन जाती है। घर पर बेसन रहता ही है, घर पे कोई सब्ज़ी ना भी हो तो भी आप ये सब्ज़ी बना करके खा सकते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट सब्ज़ी लगती है, दिखने में ये बहुत अच्छी लगती है और खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगती है। तो देख लीजिए फ्रेंड्स, 10 मिनट बाद मैं इसे चेक करती हूँ। 10 मिनट बाद ये सब्ज़ी बन करके बिल्कुल तैयार है, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है।
बीस पच्चीस मिनट में ये सब्ज़ी बन करके बिल्कुल तैयार हो जाती है। बहुत कम टाइम में और बेसिक से मसालों के साथ ये सब्ज़ी बन के तैयार हुई है। बहुत स्वादिष्ट लगती है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत पसंद आएगी। और अगर आप इसे ट्राई करेंगे तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि ये सब्ज़ी कैसे बनी थी। फ्रेंड्स, अगर आप इस तरीके से एक बार besan ki sabji बना करके खाएंगे तो बार-बार आप इसे ऐसे ही बना करके खाएंगे। बहुत ही बढ़िया ये सब्ज़ी बन करके तैयार होती है। बहुत कम टाइम इसमें लगता है और बेसिक से मसालों के साथ ये सब्ज़ी बन करके तैयार हो जाती है। तो चलिए मैं आपको सर्व करके दिखा रही हूँ कि ये सब्ज़ी कितनी बढ़िया दिख रही है। तो देख लीजिए फ्रेंड्स, ये बिल्कुल नॉनवेज की तरह लग रही है। दिखने में ये बहुत अच्छी लगती है फ्रेंड्स और खाने में तो बहुत टेस्टी होती है ये सब्ज़ी। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी हो, ये वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ आप मुझे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। और हाँ, बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। आप बेल आइकन दबाते हैं तो मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती हैं। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके की और भी वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेके आऊँगी। तब तक के लिए बाय बाय।